नमस्कार प्रियदर्शकों आज एक महत्वपुण विशय को लेकर आप सभी के समुख उपस्थित हुआ हुँ आज हम बताने वाले हैं एक ऐसे यंत्र के वारे में जिसके प्रभाव से व्यक्ति को दुरघटना होने का भय नहीं रहेगा वद दुरघटना से रक्षा होगी प्रियदर्शकों आज का हमारा विशय है शनक दुरघटना निवारण हेतु यंत्र कौन सा ऐसा यंत्र है जिससे शनक दुरघटना में रक्षा होगी और दुरघटना का भय नहीं बनेगा प्रियदर्शकों वर्तमान समय में आज कल वाहन दुरघटना होना प्रायह साधारण बात हो गई है आए दीनों हम लोग वाहन दुरघटना की खबर सुनते ही रहते हैं अकबायर के माध्यम से सुने नियोजी चैनल के माध्यम से सुने या किसी भी प्रकार से आए दीने हम लोगों को वाहन दुरघटना की खबर सुनाई पड़ती ही रहती है प्रिये दर्शको वाहन दुरघटना का भय मन में होने से बचने के लिए आप इस यंत्र का परियोग कर सकते हैं जो यंत्र आज मैं आपको बताने वाला हूँ और प्रिये दर्शको यह यंत्र बहुत ही स्वरल है आप देख पा रहे होंगे ये नो डब्बो का एक चित्र बस आपको नो डब्बे बनाने है और मैं अभी आपको बताऊंगा किस यंत्र में क्या भरना है किस प्रकार से भरना है कब इस यंत्र को बना कर किस प्रकार से आ रक्षा करेगा शनक पर होने वाली दुर घटनाओं से आपकी रक्षा करेगा और मन में भय नहीं उत्पन होने देगा दुर घटना का लेकिन प्रियदर्श को आपको यह सदैव ध्यान रहे कि यह यंत्र आपकी रक्षा है तू तो है इसका मतलब यह नहीं कि आप किसी भी त तरह से वहां चलाएं सावधानी और नियमों को ताक पर रख नहीं सकते आप आपको यह याद रहना चाहिए कि सावधानी सबसे पहले जरूरी है प्रिये दर्श को यह यंत्र आपकी आवस्य रक्षा करेगा आपके मन में दुर घटना अधी का भय नहीं बनने देगा लेकिन आपको सावधानी बहुत जरूरी है कहते हैं न सावधानी हटी दुर घटना घटी तो प्रिये दर्श को सावधानी सर्वप्रथम है और याता यात नियमों का पालन करना बहुत जरूरी है आपको यह ध्यान रखना चाहिए और ध्यान रखना है आप इस यंत्र को धारण क करिए लेकिन आपको यह ध्यान रखना है कि सवधानी नहीं हटनी चाहिए और याता यात नियमों का पुर्ण रूप से पालन करें प्रियदर्श को आईए अब बात करते हैं इस यंत्र के निर्माण की प्रियदर्श को इस यंत्र को रभी पुख्य या गुरु पुख्य नक प्रियदर्श को भोजपत्र पर अनार की कलम ले लेना है हलाकि मैं आप सभी को बता रहा हूं इसलिए अनार का कलम नहीं है लेकिन मैं जो यंत्र बनाता हूं और जो प्राण प्रतिश्चित करके देता हूं वह यंत्र भोजपत्र पर बनता है और अस्टगंध की स्याही ब बनाया जाता है और यंत्र का निर्मान करने की बीधी यही है सर्वपर्थम आपको अनार की लकड़ी निकालनी है सुभमोहुर्त में और उसको एक कलम की तरह बना लेना है और भोजपत्र ले लेना है आपको जितना बड़ा यंत्र बनाना हो चाहे जितना छोटा यंत्र बना लिख सकें, अब ऐसा नहीं कि आपने भोजपत्र का साइज छोटा ले लिया और आप उस छोटे साइज में लिख ही नहीं पा रहे हैं, जिसमें आप इस पश्टता से लिख सकें, उस साइज का भोजपत्र ले लेना है, उसमें नौ डब्बे बना लेने हैं, इस प्रकार से न उस्टेन अक्षत्र हो तो आपको यह यंत्र बनाना है यंत्र बनाने के लिए आपको lib येॱ्जपत्र परिनौथ औगब में लिखना है साथ प्रिय दर्शु को मैं ने यहां अंगरेजी में लिख दिया लेकिन भौ Ernst यंत्र का निर्मान करते समय यहां आप हिंदी के अक्षर लिखेंगे जो हिंदी में लिखा जाता है प्रिय दर्शको इसके बाद इस वाले डब्बे में लिखना है नौ मैं यहां अंगरीजी वाले अक्षर इसलिए लिख रहा हूं कि ताकि आप सभी समझ जाएं भोज पत्र पर आपको यंत्र बनाते समय हिंदी के अक्षर लिखने हैं इसके बाद इस वाले डब्बे में आपको लिखना है आठ और यहां सभी प्रक्रिया यंत्र निर्मान आपको गुरु पुख्य या रवी पुख्य नक्षत्र में करने हैं और इस कलम से आप नहीं लिखिएगा दाडिम की लगडी होनी चाहिए यानि अनार की कलम और अस्टगंध की स्याही और भोजपत्र पर इस यंत्र का निर्मान करना है इसके बाद फिर इस वाले डब्बे में नौ लिखना है इस वाले डब्बे में आठ लिखना है यहां आप साथ लिखिएगा फिर इस वाले ड भावशाली यंत्र है आप इस यंत्र का निर्मान करने के बाद 15 या 684 द्वारा पूजन करके लाल रंग के कर São में बानध तावीज की तरह आथ में धारन करना है आपको थहाइने हाथ में धारन कर बांध कर आपको रवी बार या मंगल बार के दिन इस यंत्र को धारण करना है इसके प्रभाव से आपको दुर घटना का भाय नहीं रहेगा और दुर घटना से रक्षा होगी प्रिय दर्श को यह यंत्र बहुत ही स्वरल है आप इसको रवी पुख्य या गुरु पुख्य नक्षत्र में बना कर पंचो पचार या सोड़ सो पचार द्वारा इसकी पूजा करके इस यंत्र राज्जी की पूजा करके लाल वस्त्र में लपेट कर आपको रवी बार या म मंगलबार के दिन धारण करना है प्रियदर्श को यह बहुत ही सरल है आप इसका पूजनोव परांत प्रतिष्ठा करके इस यंत्र को धारण कर सकते हैं आपको सदैव ध्यान रहे भोजपत्र पर ही लिखना है और यह अंक हिंदी में होने चाहिए और इस यंत्र को बनाकर प् यह यंत्र आपकी रक्षा करने वाला होगा लेकिन आपको यह सदैव ध्यान रहे कि सावधानी बहुत जरूरी है प्रियदर्श को याता यात नियमों को ताख पर रहकर आप नहीं चल सकते आप यह नहीं सोच सकते कि हमने यंत्र पहना है हमारी रक्षा हो जाएगी अब त प्रियदर्श को आपको नियमों का ध्यान रखना है और इस यंत्र को सुब महुर्त में धारण करिए आपके लिए लाप्रद होगा प्रियदर्श को आज के लिए बस इतना ही आप से फिर अगले वीडियो में मुलाकात होगी एक नए वीशाय के साथ तब तक के लिए प्रिया दोasma से धाजान के लिए प्रियस ये अनुे स्पस्टिर्वयों प्रियक है के लिए लो पलन में भ्रियस ये है का आपके कि लिए पार इस बालो का